नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Exam Fighters में। और दोस्तों, जैसा कि आज आपको पता है कि हेमंत सोरेन ने मुख्यमंत्री के तौर पे, ग्यारह मुख्यमंत्री के तौर पे जो है आज शपथ लिया है। और जैसा कि उन्होंने अपने शपथ में जो मैनिफेस्टो में जो प्रॉमिस किया था कि सरकारी भर्तियों जितनी भी खाली पद हैं उनको भरा जाएगा, तो उसको लेकर हेमंत सोरेन जी ने बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ एक दे दी है। जैसा कि उम्मीद भी किया जा रहा था, नई सरकार नए जोश के साथ आई है, नई उमंगों के साथ आई है, बहुत सारे छात्रों की महत्वाकांक्षाएं जो है नई सरकार से जुड़ी हुई है और उम्मीद है कि हेमंत सोरेन जी बिल्कुल उसी के अनुरूप छात्रों के हित में काम करेंगे और उन्होंने आज पहली कैबिनेट में ऐसे संकेत भी दे दिए हैं। तो सबसे पहले जो है नए छात्र हैं हमारे यूट्यूब चैनल से जुड़ जाएँ और सब्सक्राइब कर ले जो नए हैं, ठीक है। और मैं आपको आज के कैबिनेट के महत्वपूर्ण फैसले, जिसमें एक छात्रों का हित भी भरा पड़ा है, जो छात्र उम्मीद लगा कर रखे थे वैकेंसीज की, तो ये देखिए सामने स्क्रीन पे आप देख रहे होंगे, ये ऑफिशियल जो है झारखंड कैबिनेट का फैसले आज फैसला है मुख्यमंत्री सचिवालय का उनतीस दिसंबर 2019। कर्सर चूँकि काम नहीं कर रहा है पॉइंटिंग का, इसलिए थोड़ा सा दिक्कत होगा, लेकिन जो मेन जो पॉइंट वाली बात है मैं आपको डायरेक्ट उसी पे लेकर चलूँगा। देखिए ये ऊपर लिखा हुआ है, सरकार गठन के पश्चात 29 दिसंबर 2019 को आयोजित मंत्रिपरिषद की पहली बैठक में लिए गए महत्वपूर्ण निर्णय। तो निर्णय दो तीन थे, आपको मालूम चल गया होगा, मैंने अपने पेज पे भी अपडेट कर दिया है J P S N J S S C fighter. और जो सबसे इंपॉर्टेंट है छात्रों को लेके वो ये है, आप ये देख सकते हैं, ये ये बीच वाला पॉइंट आप देख सकते हैं। क्षमा चाहूँगा पॉइंटर काम नहीं कर रहा है इस वजह से जो है, लेकिन जो मेन पॉइंट है मैं आपको डायरेक्ट उसी पे बिना आपका टाइम वेस्ट किए हुए आपको डायरेक्ट पॉइंट पे जो है दिखा दे रहा हूँ। आप ये देख सकते हैं कि राज्य सरकार में विभिन्न विभागों में जितनी भी रिक्तियाँ हैं उन्हें यथाशीघ्र भरने का निर्देश दिया गया। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं राज्य सरकार में जितनी विभिन्न विभागों में जितनी भी रिक्तियां हैं उन्हें यथाशीघ्र भरने का निर्देश दिया गया। तो ऑब्वियस सी बात है, कैबिनेट जो है हेमंत सोरेन की कैबिनेट जो है, हेमंत सोरेन की सरकार जो है वो अपनी पहली कैबिनेट बैठक में ही जो है सरकारी जो है नियुक्तियों को बहुत ज़्यादा प्राथमिकता दिए हुए हैं। तो अच्छी बात है, ये बहुत ही अच्छी बात है, छात्रों के लिए गुड न्यूज़ है, इसमें बहुत बड़ा गुड न्यूज़ है और निश्चित है कि आने वाली वैकेंसी की जो रफ्तार है वो तेज़ी से बढ़ने वाली है। जो सीजीएल जो एग्ज़ाम अभी होने वाला है वो भी बहुत जल्द होने की संभावना है। झारखंड संयुक्त स्नातक स्तरीय परीक्षा बहुत ही जल्द है उम्मीद होने की। लेकिन जो सोनी कुमारी से प्रभावित है, Soni Kumari versus state of Jharkhand, जो कि पंचायत सचिव उससे अफेक्टेड है, तो पंचायत सचिव का जो भी डिसीजन होगा वो सरकार के ऊपर है और ज़्यादा वो कोर्ट के ऊपर निर्भर है कि कोर्ट उसमें क्या करती है। बीस जनवरी को मामला लिस्टेड है संवैधानिक पीठ के सामने। लेकिन जैसा कि फैसला लिया गया था आ, कैबिनेट में, पहले कैबिनेट में फैसला ले लिया गया है कि भर्तियों को, सरकारी भर्तियां जितनी भी खाली हैं, रिक्तियां जो हैं, उसको जल्द से जल्द भरा जाए। तो अगर कोई ऐसा निगेटिव होता, अगर बहुत ज़्यादा पॉलिसीज़ में चेंज करना होता हेमंत सरकार को, तो पहली कैबिनेट में मेरे हिसाब से ऐसा कुछ लाती कि आगे वाली वैकेंसीज को स्टॉप करके जो पहले नीति बनती, जो भी होती, उसके बाद ही कुछ होती, नई प्रक्रिया आगे बढ़ती, जैसा कि देखा गया है। लेकिन अब पूरी उम्मीद है कि जैसा ने संकेत दे दिया है हेमंत सोरेन जी ने कि उनकी प्राथमिकता है सरकारी नौकरियां भरना, और ऑब्वियस सी बात है हंड्रेड परसेंट ऑलरेडी जो है रिजर्व हो चुका है जेपीएससी को छोड़ के सिर्फ झारखंडी छात्रों के लिए, तो इसमें हेमंत सोरेन जी को कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। तो इंडिकेशन तो मिल गया है, तो आप भी अब लग जाइए और तगड़े से लगिए, जोर से लगिए, क्योंकि वैकेंसीज जो है मेरे हिसाब से अब बहुत जल्द आने वाली हैं। और हेमंत सोरेन जी ने कहा भी था कि लाखों पद जो सरकारी पद जो खाली हैं वो पहले साल में ही भर लिए जाएंगे। तो आपके लिए गुड न्यूज़ है, तैयारी में लग जाइए। और पंचायत सचिव वाले थोड़ा सा वेट कर लीजिए, और बीस जनवरी को आपका मामला लिस्टेड है संवैधानिक पीठ में। तो मैं तो मेरा ये मानना है कि ट्वेंटी फाइव परसेंट हेमंत सोरेन जी के ऊपर और सेवेंटी फाइव परसेंट जो है वो कोर्ट के ऊपर है कि आपके मामले को कैसा देखा जाता है। But hope for the best, उम्मीद है आपके साथ भी अच्छा ही होगा। आप लोग लगे हैं जी जान से, लगे रहिए, लगे रहिए और उम्मीद है फैसला आपके पक्ष में ही आएगा। और जो JSSC CGL वाले हैं वो भी लग जाएं। आपका एग्ज़ाम जो है आ, मैंने बताया था कि फरवरी में अभी तक प्रस्तावित है, लेकिन आठ से दस दिनों में ये क्लियर हो जाएगा कि एग्ज़ाम कब तक होने वाला है। आपको अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से, जैसा कि सबसे पहले अपडेट देता आया हूँ JSSC CGL को लेकर, सबसे पहले आपको भी सबसे पहले अपडेट दूंगा कि आपका एग्ज़ाम जो है कब होगा। तो बने रहिए हमारे यूट्यूब चैनल के साथ। और जो लोग हमारे टेस्ट सीरीज़ में, झारखंड के नंबर वन टेस्ट सीरीज़ में सीजीएल, जिसमें आठ हज़ार प्लस छात्र रजिस्टर्ड हो चुके हैं, अगर आप टेस्ट सीरीज़ में हमारा रजिस्टर्ड होना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारा कुछ दिया हुआ है प्रोसेस कि आपको कैसे ज्वाइन करना है, आप ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि अब आपके टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन करने का समय आ गया है। एग्ज़ाम की घोषणा कभी भी हो सकती है, तो ये मान के ना चले हाथ पे बैठे, हाथ पे जो है हाथ पे हाथ धरे न रहें कि एग्ज़ाम कब होगा। आप एग्ज़ाम की तैयारी शुरू कर दीजिए। और एक जो ऑनेस्ट छात्र होता है अपने एग्ज़ाम के प्रति, वो यही करता है। तो अगर आप चाहते हैं तो हमारा टेस्ट सीरीज़ जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारा कुछ दिया हुआ है। आठ हज़ार प्लस छात्र number one test series registered है हमारे टेस्ट सीरीज़ में, हमारे पेज पे भी उसको देख सकते हैं, सारा कुछ दिया हुआ है। तो आज के लिए इतना ही। उम्मीद है कि आगे अच्छा ही होने वाला है और हेमंत सोरेन सरकार ने इसके संकेत भी दे दिए हैं। तो अब आपका काम शुरू होता है, अब आप लोग लग जाइए अच्छे से। आपको हमारी टीम की ओर से all the best, have a good day, good night, जय हिंद, जय भारत, जय झारखंड।